rasmalai आपने कई बार खाई होगी, लेकिन आज मैं स्पेशल rasmalai लेके आया हूँ, वो है गाजर की rasmalai. जी हाँ, आज तक आपने नहीं खाई होगी, बिल्कुल नया कॉन्सेप्ट है और टेस्ट इतना लाजवाब कि आप सोच भी नहीं पाएंगे। जैसे आप नॉर्मली rasmalai खाते हैं ना वैसी, और इतनी स्मूथ, इतनी सॉफ्ट। आप बना के देखिएगा और उसके बाद मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं कि गाजर की rasmalai कैसे बनानी है। फटाफट गाजर भाई जा रही है तो जाते जाते एक rasmalai बना लेते हैं। यहाँ पर मैं ले रहा हूँ ढाई सौ ग्राम गाजर। जी हाँ, बिल्कुल फ्रेश गाजर ले रहा हूँ, ऑरेंज वाली गाजर नहीं ले रहा हूँ। जो सर्दियों में गाजर आती है ना वो मैं ले रहा हूँ। आप चाहें तो ऑरेंज वाली ले सकते हैं, लेकिन कटिंग इसी हिसाब से होगी जिस तरह से मैं बता रहा हूँ। मैंने कच्ची गाजर ली है कि बीच के अंदर का पार्ट है ना, जो जो लकड़ी वाला पार्ट है, अगर वो है तो उसको हटाना है, हमें ऊपर ऊपर का पार्ट यूज़ करना। आगे पतली गाजर है तो उसमें इतनी लकड़ी नहीं होती है। तो मैंने सारी गाजर को काट लिया और ये लकड़ी का पार्ट था ना बीच के अंदर, ये कड़वापन दे देगा, इसलिए इसको बिल्कुल हटा देना, चाहे आप ऑरेंज कर रहे हो यूज़ या रेड कर रहे हो गाजर। यहाँ पर मिक्सी के जार में मैं इसको डाल दूंगा और आधा कप डालूंगा इसके अंदर दूध। दूध बॉयल किया हुआ दूध डालना है, कच्चा दूध इसके अंदर नहीं डालना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अमेजिंग टेस्ट आता है दोस्तों, बहुत ही शानदार टेस्ट आता है, आप ट्राई करके देखिएगा। स्मूथ सा पेस्ट इसका हम बना लेंगे और ये पेस्ट बन चुका है हमारा, बिल्कुल स्मूथ है, दानेदार थोड़ा रहेगा, बाकी स्मूथ रहता है। दो टेबल स्पून मैं इसके अंदर से गाजर का पेस्ट बिल्कुल निकाल लेता हूँ, बाद में बताऊंगा कि इसका क्या यूज़ करना है, किस तरह से हमें यूज़ करना है, कि बहुत फ़ायदा होगा। और इसके बाद चलते हैं, एक पैन ले रहा हूँ, उसमें डाल रहा हूँ एक टेबल स्पून देसी घी। जी हाँ, देसी घी को हमको करना है गर्म और मीडियम फ्लेम के ऊपर हम ये पेस्ट इसके अंदर डाल देंगे। फ्लेम रहेगी मीडियम फ्लेम। जी हाँ, पेस्ट हमने इसके अंदर डाल देंगे। आधा कप दूध और इसके अंदर डाल रहा हूँ। आधा कप हमने गाजर के अंदर डालता, आधा कप इसके अंदर पेस्ट के अंदर डाल रहे हैं। इसको हम थोड़ा सा मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद इसमें एक उबाल लाना है। जी हाँ, उबाल लाना है। नॉन स्टिक पैन लिया है, आप चाहे तो नॉर्मल पैन भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जब इसके अंदर उबाल आ जाए तो यहाँ पर मैं ले रहा हूँ आधा कप सूजी। जी हाँ, बारीक वाली सूजी ले रहा हूँ, बारीक वाली सूजी ही लेनी है आपको। तो सूजी हम इसके अंदर डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे बिल्कुल मिलाते हुए पकाएंगे। जी हाँ, सूजी को पकाने में तीन से चार मिनट लगेंगे और ये पैन पकड़ेगी, एक बार स्टार्टिंग में पैन पकड़ेगी। जब सूजी पक जाएगी ना तो ये पैन छोड़ना शुरू कर देगी। अगर सूजी पैन छोड़ना शुरू कर देना तो समझ लीजिए आपका पेस्ट बिल्कुल बरकरार हो चुका है, बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो इसको मैं पकाऊंगा तीन से चार मिनट। तीन से चार मिनट मैंने पकाया। देखिए जैसे मैं शेप दे रहा हूँ ना सूजी को, वैसा शेप ले रही है, मतलब पैन छोड़ना इसने शुरू कर दिया। फ्लेम रहेगी मीडियम, इस चीज़ का ध्यान रखिए। कौन से शहर से वीडियो देख रहे हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो बस अब क्या करेंगे, गैस की फ्लेम करेंगे बंद और इसको हम डाल देंगे एक हमारे बॉल के अंदर। बॉल के अंदर डाल के ऊपर से लगा देंगे ढक्कन। जी हाँ, ढक्कन लगाए थे। इस पर ढक्कन लगाने के बाद हम चलेंगे नेक्स्ट स्टेप पर, हमें क्या करना है। तो ये थोड़ा सा गुनगुना होने दीजिए इसको, अभी बहुत गर्म है ये। तो यहाँ पर मैं ले रहा हूँ एक कढ़ाई और कढ़ाई के अंदर डाल रहा हूँ थोड़ा सा पानी। जी हाँ, पानी डालने के बाद तीन कप डाल रहा हूँ इसके अंदर दूध। जी हाँ, दूध डाल रहा हूँ। पानी इसलिए डाला कि दूध हमारा नीचे लगेगा नहीं, मतलब जलेगा नहीं, वरना दूध जल जाता है। इसमें एक उबाल आने का वेट करेंगे। तो बस इसके अंदर एक उबाल आ चुका है। ये देखिए अच्छी तरह से उबाल आ जाएगा ना इसके अंदर। मीडियम फ्लेम पे कर सकते हैं, हाई फ्लेम पे उबाल कर सकते हैं। गैस की फ्लेम उसके बाद कर देंगे स्लो। जी हाँ, स्लो फ्लेम पे इसे हमने उबाल आ चुका है तो एक बार उबाल आने के बाद ही सारे प्रोसेस चालू करने हैं। तो उबाल के बाद हम इसमें डालेंगे ये पेस्ट। जी हाँ, ये पेस्ट हम इसलिए डाल रहे हैं कि हमें इसके अंदर केसर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसमें केसर वाला कलर आ जाएगा। और आधा कप मैं डाल रहा हूँ चीनी। जी हाँ, चीनी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, आप धागे वाली मिश्री भी डाल सकते हैं, जो भी आपको ज़रूरत हो वो डाल सकते हैं। चीनी नहीं खाएँ तो गुड़ भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो बस ये इसको मीडियम फ्लेम पे हमें बिल्कुल स्लो मीडियम फ्लेम पे इसे पकाना है। जी हाँ, इसे पकाते रहना है और जब तक ये पकेगा तब तक हम अपना आगे का प्रोसेस भी चालू कर देंगे। तो बस इसको एक बार मिला दिया, मिलाने के बाद इसको पकने देते हैं, चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस के ऊपर। यहाँ पर हमारा ये मसाला जो है अभी थोड़ा सा गुनगुना हो चुका है। जी हाँ, बिल्कुल ठंडा नहीं करना मसाले को, इसको हमें एक डो सा बनाना है। तो इसको एक बार अच्छी तरह से मैश कर लेंगे, दो तीन मिनट तक इसे मैश करेंगे ना तो ये हमारे आटे की फॉर्म में आ जाएगा। देखिए आप, दो तीन मिनट तक मैंने मैश किया तो ये बिल्कुल आटे की फॉर्म पे आ चुका है और बिल्कुल देखिए आप, बिल्कुल स्मूथ सा हो चुका है, कोई गुठलियाँ इसके अंदर नहीं है। तो यहाँ पर मैं एक ले रहा हूँ डाली जाली जाली वाली प्लेट ले रहा हूँ, सॉरी जाली वाली प्लेट। तो इसके अंदर इस तरह की प्लेट ले सकते हैं, कोई सी भी आप चलनी ले सकते हैं, जाली वाली प्लेट ले सकते हैं। हमारे यहाँ चलनी बोलते हैं, आपके यहाँ पर क्या बोलते हैं कमेंट करके बताइएगा। इसमें थोड़ा सा ऑयल करके ग्रीस कर लेंगे और छोटे छोटे से इसके पेड़े बना लेंगे। नींबू से भी छोटे साइज़ के पेड़े बनाने हैं, क्योंकि हम इसके स्टीम करेंगे ना तो ये बड़े हो जाएंगे, फूल के बड़े हो जाएंगे। तो देखिए बिल्कुल इस तरह से बिल्कुल छोटे छोटे से पेड़े बनाने हैं। बाकी साइज़ आप छोटा रखना चाहते हैं, बड़ा रखना चाहते हैं, आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो देखिए सारे के सारे मैंने पेड़े बना लिए, कम से कम पैंतीस चालीस पेड़े इतने बैटर के अंदर हमारे आराम से बन चुके हैं इसके अंदर। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप के ऊपर। यहाँ पर हम लेंगे एक कढ़ाई, कढ़ाई के अंदर मैंने पानी डाल दिया है, इसे करेंगे स्टीम। तो स्टीम करने के लिए हम इसके अंदर ही प्लेट रख देंगे ऊपर और ऊपर से लगा देंगे ढक्कन। जी हाँ, तीन से चार मिनट इसे हाई फ्लेम पे स्टीम करना है। जी हाई फ्लेम पे बिल्कुल स्टीम करेंगे। तीन से चार मिनट मैंने हाई फ्लेम पे स्टीम किया। ये देखिए बॉल हमारे स्टीम हो चुके हैं और ये देखिए दिखा रहा हूँ आपको, लेकिन काफ़ी गर्म है भैया, हाथ जलने का खतरा है। तो इसको बस क्या करेंगे, इसको हटा देंगे, गैस फ्लेम कर ऑफ कर देंगे और इसे बिल्कुल हटा देंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप के ऊपर। यहाँ पर दूध में उबालते उबालते मुझे करीबन पंद्रह मिनट हो चुके हैं और ये तीन कप जो दूध डालता ना, ये ढाई कप रह चुका है। तो ये ढाई कप रह चुका है, इतना ही हमें उबालना था इसके अंदर, ज़्यादा बिल्कुल और कम नहीं करनी इसकी क्वान्टिटी। तो बस इसे एक बार मिक्स करके देखते हैं और मलाई आ रही है ना, वो हम मिक्स करते रहेंगे इसके अंदर ही। यहाँ पर मैं डाल रहा हूँ ड्राई फ्रूट, तो यहाँ डाल रहा हूँ पिस्ता और थोड़े से हमारे बारीक कटे हुए हमारे बादाम। जी हाँ, और ड्राई फ्रूट आप कोई से भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी हरी इलायची इसके अंदर डाल रहा हूँ फ्लेवर के लिए, और ये बॉल इसके अंदर डाल देंगे। मैंने आपको बताया ना, ड्राई फ्रूट आप कोई से भी डाल सकते हैं। इसे एक बार मिक्स कर देंगे और बिल्कुल स्लो फ्लेम पे, बिल्कुल स्लो फ्लेम पे इसे हम पाँच मिनट तक पकाएंगे। जी हाँ, पाँच मिनट हमें पकाना है, लेकिन ढक्कन लगा के पकाएंगे हम इसके अंदर। बीच में चेक भी कर सकते हैं आप। पाँच मिनट मैंने इसे स्लो फ्लेम पे पकाया, गैस की फ्लेम मैंने कर दी है बंद। और अब ये देखिए आप टेक्सचर, टेक्सचर अभी आपको दिख रहा है ये गर्म है, लेकिन जब थोड़ी ठंडी होगी ना तो ये रबड़ी और हमारी rasmalai की टाइप बिल्कुल रबड़ी और rasmalai वैसी हो जाएगी। तो ये देखिए पाँच मिनट ठंडा करके आपको दिखाता हूँ। ये पाँच मिनट मतलब सॉरी पाँच मिनट नहीं बोल रहा हूँ, ठंडा करने के बाद मैं दिखा रहा हूँ। ये हमारी rasmalai बिल्कुल परफेक्ट तैयार हुई है। और भैया इसको आप ट्राई करके ज़रूर बताइएगा और कौन से शहर से वीडियो देख रहे हैं वो भी ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए ये हमारी गाजर की rasmalai बहुत ही अल्टीमेट बनी है और मैं आपको तोड़ के भी दिखाता हूँ कितनी सॉफ्ट बनी है। और इसे खा के कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना, आप बना के ज़रूर देखिएगा।
तो ये देखिए बिल्कुल आसानी से हमारी ये हमारी rasmalai टूट रही है। तो ये गाजर की rasmalai बिल्कुल नया तरीका लेके आया हूँ आपके लिए और मैंने खुद ने टेस्ट करके देखी थी, अल्टीमेट टेस्ट आया था इसके अंदर। मीठे खाने वाले शौकीनों के लिए तो बहुत बढ़िया है। तो कैसा लगा दोस्तों मेरा वीडियो? अच्छा लगा मेरा वीडियो तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पर हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। नई रेसिपी नए वीडियो के साथ वापस आ जाता हूँ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।